दोस्तों 29 अक्टूबर धन 13 वाले दिन बस कर लेना एक मुठी धनिया का यह प्राचीन काल के समय का महा उपाय जीवन के हर कश्टों से तुरंत मिल जाएगी आपको मुक्ती माता लक्ष्मी जी के आशीरवाद से न केवल आपके जीवन में होगी धन की वर्षा बलकि इस 4 मिनट का समय निकाल करके एक मुठी धनिया का वह प्राचीन काल के समय का महा उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में तंत्र शास्त्र में साफ साफ लिखा हुआ है तो मान के चलिए इस उपाय को करने के बाद साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वो वर्दान और वह आशी जिर्वाद मिलेगा जिसके बाद न केवल आपको आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी परिशानी कष्ट और समस्याओं से तुरंथ के तुरंथ मुक्ति मिल जाएगी आपने कई वीडियो में धन्तेरस के दिन धनिया से किये जाने वाले उपाय के बारे में देखा होगा ले आप इस उपाय के बारे में पूरी जानकारी ले फिर हम आपसे वादा करते हैं कि अगर ये धनिया का विशेश उपाय आपने सही से कर लिया तो धन दौलत आपकी घर पूरे साल बरसेगा आपको राजा बनने से कोई ताकत रोक नहीं सकती माता लक्ष्मी की ऐसी कृपा आ रहेगी यह प्राचीन काल के समय का एक ऐसा महा उपाय है जो अगर धनतेरस वाले दिन किया जाए तो कभी खाली नहीं जाता है दोस्तों वेद पुराणों में साफ साफ लिखा हुआ है धनतेरस वाले दिन माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन मुद्रा में होती ह इस दिन माता लक्ष्मी जी अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर क्रिपा बरसाती हैं और इस दिन माता लक्ष्मी जी की सबसे प्रिये चीज धनिया का उपाय कोई भी व्यक्ति अगर उनके सामने करता है तो माता लक्ष्मी जी उस व्यक्ति को अपना आशीरवाद जर शास्त्रों में बताया गया है धनिया में माता लक्ष्मी जी की दिव्य शक्तियों का बास होता है। कर लिया जैसा आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। तो मान के चलिए इस उपाय को करने के बाद तुरंत ही आपको साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वो वर्दान और वह आशिरवाद मिलेगा जिसके बाद आपके जीवन में एक चमतकारी और सकारात् आपको सफलता प्राप्त होगी आपके जीवन में धन की वर्षा होगी और माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा आपको प्राप्त होगी जिसके बाद आपके जीवन में आपको सफल होने से कोई नहीं रोग पाएगा। दोस्तों अगर आप अपनी गरीबी से बहुत परेशा और जिस दिन धन तेरस का दिन है इस दिन एक मुठी धनिया के उस उपाय को कर लीजिए जिसके बारे में तंत्र शास्त्र में साफ साफ लिखा हुआ है और इस प्राचीन काल के समय के उपाय को करने के बाद साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वो वर्दान और वह आशीरवाद मिलेगा जिसके बाद आपके जीवन का हर कश्ट जड़ से नश्ट हो जाएगा और आपके जीवन में धन की वर्षा होगी आपका बंद पढ़ाव्यापार चल पड़ेगा आपकी तिजोरी में सोना चांदी जेवरात में बढ़ोतरी होगी और आपके जीवन में फिर आपको किसी भी प्रकार की परिशानी और समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा इसलिए हर जानकारी को बहुत ध्यान से सुनिएगा कौन सा उपाय धनतेरस वाले दिन किस मुहूर्थ पर करना है इस बात का विशेश करके ध्यान रखिएगा और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आप पर और आपके परिवार पर बनी रहे माता लक्ष्मी जी के आशीरवाद से आपके जीवन में धन की वर्शा हो माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में आप बहुत ही उन्नती करें और आपका भाग्य हमेशा आपका साथ दे तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ कमेंट बॉक्स में लिख दें जैमा लक्ष्मी जी की और अगर आप माता लक्ष्मी जी के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और एक काम कीजेगा कमेंट बॉक्स में अपनी राश्ची जरूर डाल दीजेगा आपकी राश्ची के अनुसार कोई ऐसा उपाय होगा जिस उपाय को करके आप दिवाली वाले दिन कोई भी लाब पा सकते हैं वो आकर हम आपके कमेंट के रिपलाई में बता देंगे लेकिन आपसे हाथ जोड़कर निवेदन था वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में जैमा लक्ष्मी लिखना तो कताई भी मत भूलिएगा सबसे पहला उपाय है बेफिजूल खर्ची से बचने का महा उपाय दोस्तों अगर आपके जीवन में धन नहीं टिकता है आपने कोई ऐसा कर्ज लिया हुआ है जीस कर्ज के बोज़ में आप लोग दपते हुए चले जा रहे हैं आपके जीवन में धन आने के रास्ते बंद होते हुए चले जा रहे है तो ये छोटा सा उपाय अगर आपने धन तेरस वाले दिन सही महूर्थ पर कर लिया तो मान के चलिए आपके उपर कोई ऐसा दोश है जिसकी वजह से आपके जीवन में धन टिक नहीं रहा है बेफिजूल खर्ची बढ़ती हुई चली जा रही है भधोश अपने आप खत्म हो जाएगा और माता लक्ष्मी जी के आशीरवात से आपके जीवन में धन में बढ़ोतरी होगी और बेफिजूल खर्ची समाप्थ हो जाएगी आपको ये उपाए धन तेरस वाले दिन रात में आठ बजे के बाद करना है रात में आठ बजे के बाद बस आपको एक मुठी धनिया लेना है आपके घर पर जो भी माता लक्ष्मी जी की कलाचित्र है वहाँ पर एक घी का दीपक जलाना है एक लाल कपड़ा बिछाना है एक लाल कपड़े में एक मुठी धनिया आपको डाल देना है इस लाल कपड़े की पोटली बना लेनी है और इस पोटली को अपने हाथ में पढ़कर माता लक्ष्मी जी के सामने उनके बीज मंत्र का जाप 11 बार करना है माता लक्ष्मी जी को 11 नंबर बहुत ही ज्यादा अत्यांत्र प्रिया है बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमा आप स्क्रीन पर देख भी पा रहे हैं इस बीज मंत्र को इस जाप को आपको सिर्फ 11 बार करना है उसके बाद इस एक मुठी धनिया जिसको अपने लाल कपड़े में रखा है जिसकी आपने पोटली बना ली है इस पोटली को आपको ले जाना है और अपनी तिजोरी की दक्षिन दिशा में रख देना है इतना उपाय अगर आपने इस प्रकार से कर लिया जो आपको हमने बताया है तो मान कर चलिए यह धनिया आपके जीवन से उस हर प्रकार के दोश को खत्म कर देगी जिसकी वजह से आपके जीवन में धन टिकता नहीं था और इस उपाय को करने के बाद आपके जीवन में धन की बढ़ोतरी होगी धन की वृद्धि होगी और हर प्रकार का दोश जो भी आपके उपर है वह पूरी तरह से खत्म हो जाएगा दूसरा उपाय है शुक्र ग्रह को मजबूत बनाने का महा उपाय दोस्तों जिस व्यक्ति का भी शुक्र ग्रह मजबूत होता है और वह व्यक्ति अगर धन संबंधित जो भी निर्णय लेता है उस निर्णय से उस व्यक्ति को सिर्फ फाइदा पहुँचता है शुक्र ग्रह का नियंतरन माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है धन तेरस वाले दिन माता लक्ष्मी जी धर्ती पर वास करने आती है और इस दिन अगर आप एक मुठी धनिया का वह उपाय करते हैं जो आपको हम बताने जा रहे हैं तो माता लक्ष्मी जी के आशीरवाज से आपका शुक्र ग्रह पूरे जीवन काल आपका साथ देगा आप धन संबंधित जो भी निर्णाय लेंगे उस निर्णाय से सिर्फ आपको फायदा पहुँचेगा आप अपने जीवन में इस उपाय को करने के बाद बहुत ही उन्नत ही करेंगे बहुत ही आगे जाएंगे ये उपाय आपको धन तेरस की दिन में करना है यानि की धन तेरस इस बार 29 अक्टूबर को पढ़ रहा है बस आपको ये करना है कि धन तेरस वाले दिन किसी भी वक्त नहा लीजेगा एक लाल कपड़े में एक मुठी धनिया रख लीजेगा एक घी का दीपक लीजेगा घर के पास जो भी माता लक्ष्मी जी की मंदिर हो वहाँ पर चले जाना माता लक्ष्मी जी के मंदिर जाने के बाद माता लक्ष्मी जी की प्रतिमा के सामने एक घी का दीपक जला देना है आपको और एक मुठी धनिया जो आप लाल कपड़े में रख करके लाएं इसको माता लक्ष्मी जी के दाएं चरण से छुआना है और घर पर लाना है और अपने उस कमरे में रख लेना है जिस कमरे में आप ज्यादा समय बिताते हैं अगर आपने यह उपाय धन तेरस वाले दिन कर लिया तो यह धनिया अभिमंतरित हो जाएगी यह धनिया सिद्ध हो जाएगी क्योंकि धनिया में माता लक्ष्मी जी की दिव्य शक्तियों का वास होता है और इस उपाय को करने के बाद यह धनिया आपके शुक्र ग्रह को इतन अगला उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन की वर्षा हो आप चाहते हैं आपके जीवन में इतना धन हो फिर आपको धन की कमीना हो आपके घर में आने वाली साथ पीड़ी भी धन पर राज करें तो दोस्तों यह बहुत छोट इस उपाय को करने के बाद साक्षात माता लक्षमी जी का वह वर्दान और वह आशीरवाद आपको मिलेगा, जिसके बाद आपके जीवन में आपको करोडपती बनने से कोई नहीं रोक पाएगा, यह बहुत छोटा सा उपाय है, लेकिन बहुत ताकतवर उपाय है, इस उपाय को कैसे करना है, चलिए आपको हम बताते हैं, धन तेरस की रात को आपको नहाना है, आपके घर के जहां भी पूजा घर है, जहां पर माता लक्षमी जी की प्रतिमा रखी है, वहां पर आपको बैठना है, यहां पर आपको एक लाल कपड़ा बिछाना है, इसमें आपको तीन लॉंग एक रुपए का सिक्का एक मुठी धनिया रखना है। अब इस कपड़े की पोटली बना लेनी है। आपको इस पोटली को अपने हाथ में पकड़ना है और माता लक्ष्मी जी का बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार करना है। बीज मंत्र है A.U.M. श्रीन श्रीये इस पोटली के दम पर इतना धन आएगा जिसकी आप कलपना भी नहीं कर सकते हैं। इस पोटली की मदद से आप जरूर करोडपती बन जाएंगे। धन तेरस के दिन यह उपाई अगर किया जाए तो यह उपाई कभी भी खाली नहीं जाता है तो इस उपाई को करना मत भूल ये प्राचीन काल के समय का एक बहुत ही ताकतवर महा उपाय है अगला उपाय है भाग्य का साथ पाने का महा उपाय अगर आप चाहते हैं कि सदैव आपका भाग्य आपका साथ दे आप जो भी निर्णय ले उस निर्णय से सिर्फ आपको फायदा पहुँचे तो एक बहुत छोटा सा उपाय हम आपको बता दे रहे हैं यह उपाय धंतेरस वाले दिन जरूर कर लीजेगा धंतेरस वाले दिन अपने घर पर 11 रोटियां बनवा दीजेगा क्योंकि माता लक्ष्मी जी को 11 नंबर बहुत प्रिय है हर रोटी पर आपको 11 की संख्या में धनिया रख देनी है और किसी भी गाय को ये 11 रोटी और धनिया खिला देना है इतना उपाय अगर आपने सिर्फ धंतेरस के दिन कर लिया तो मान के चलिये सदैव आपका भागय आपका साथ देगा एक गाय में तैतिस कोटी देवी देवताओं का वास होता है गाय के गोबर में माता लक्ष्मी जी का वास होता है गोमूत्र में मा गंगा जी का वास होता है और अगर आप धनतेरस के दिन किसी भी गाय को 11 रोटी और 11 दाना धनिया के खिला देंगे तो यह मान के चलिये आपको कई देवी देवताओं का आशीरवात मिलेगा आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा आपके जीवन में आप जिस निर्णय को लेंगे उस निर्णय से आपको फाइदा पहुँचेगा यह प्राचीन काल के समय का महा उपाय है जो आज भी कई करोरपती व्यक्ति लोग करते हैं जिससे उनको उनके भाग्य के साथ मिल सके